ashirwad yatra पर निकले लोजपा नेता चिराग पासवान शुक्रवार को मोतिहारी पहुंचे। चिराग पासवान ने अंबेडकर छात्रावास में स्थापित बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और बाबा साहेब के चरणों में मत्था टेका। उसके बाद रामविलास पासवान की तस्वीर पर पुष्पांजलि की और उन्हें नमन किया। इस मौके पर चिराग पासवान ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निशाना साधा। साथ ही शराबबंदी को फ्लॉप बताते हुए राज्य में बढ़े भ्रष्टाचार और अपराध के लिए नीतीश कुमार को जिम्मेवार बताया। चाचा पशुपति कुमार पारस और चचेरे भाई प्रिंस राज की अमित शाह से हुई मुलाकात के बाद भाजपा के दरवाजे उनके लिए बंद हो जाने के बारे में पूछे जाने पर चिराग पासवान ने कहा कि मैं दूसरे के साथ की अपेक्षा कैसे कर सकता हूँ जब मुझे अपनों ने ही धोखा दे दिया है। हालांकि तेजस्वी यादव से संबंधित सवाल पूछे जाने पर चिराग पासवान ने चुप्पी साध ली।
भाई ये चर्चा का विषय ही नहीं है ना आज की तारीख में। मैं एक आशीर्वाद यात्रा पर निकला हूँ। मेरे नेता, मेरे आदर्श आदरणीय रामविलास पासवान जी के अंतिम सपने को, बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का जो संकल्प वो मुझे देकर आए, देकर गए हैं, उस संकल्प को धरातल पर उतारना आज की तारीख में मेरी प्राथमिकता है। कौन सा गठबंधन है, किसका साथ मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, मैं किसी दूसरे के साथ की अपेक्षा कर कैसे सकता हूँ आज की तारीख में, जब मेरे अपनों ने ही मुझे धोखा दे दिया। तो मैं इसने मेरा साथ क्यों नहीं दिया, उसने मेरा साथ क्यों नहीं दिया, मैं उस हैसियत में नहीं हूँ। आज की तारीख में बिहार की 12 करोड़ जनता मेरा साथ दे रही है, मेरे लिए इससे ज़्यादा गर्व की बात और कोई नहीं हो सकती।
लोजपा में टूट के बाद चिराग पासवान आशीर्वाद यात्रा पर निकले हुए हैं और राज्य के सभी जिला में उनका दौरा जारी है। इसी क्रम में वह मोतिहारी पहुंचे थे। मोतिहारी में कार्यकर्ताओं द्वारा जगह जगह किए जा रहे स्वागत से चिराग पासवान अभिभूत दिखे। उनके साथ आशीर्वाद यात्रा में पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी समेत कई नेता भी चल रहे हैं। मोतिहारी के बाद चिराग पासवान का काफिला बेतिया की ओर बढ़ गया। ब्रजेश कुमार झा, ETV Bharat, मोतिहारी।